Hello everyone, welcome to Apnasapnajrf and welcome to daily one question practice series for part B for upcoming CSIR NET Life Science December 2023। आइए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज कौन से क्वेश्चन को हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो देखिएगा आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन हमारे सामने है ये है जून 2023 शिफ्ट 1 का। दिया है the haemolysis of red blood cell take place when they are suspended in which one of the following solution. यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए हैं और चार ऑप्शन में बताया है सॉल्यूशन का टाइप। तो यहाँ पर कौन से सॉल्यूशन में रखने से आरबीसी ब्रेक हो जाएंगी ये आपसे पूछा है। चलिए बात करते हैं इसके आंसर की। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि हीमोलाइसिस क्या होता है। तो breakdown of red blood cell is called haemolysis. Normal shape होती है आरबीसी की इस तरीके से। जब उसका ब्रेक होना होता है, हीमोलाइसिस होना होता है, तो वो स्वेल हो जाता है और स्वेल होने के बाद फिर वो एक टाइम के बाद ब्रेक हो जाता है, यानी कि उसकी बस्टिंग हो जाती है। तब जाकर हम बोलते हैं कि दिस इज हीमोलाइसिस। अब बात करेंगे कि हीमोलाइसिस होता कैसे है। तो आपने अगर पढ़ा है ऑस्मोसिस के बारे में तो उसके कारण भी ऐसा हो सकता है। ऑस्मोसिस होता है higher concentration to higher concentration to the lower concentration movement of the water, lower concentration. Osmosis क्या होता है कि यदि यहां पर पानी की कंसंट्रेशन ज्यादा है और यहां पर कम है, यहां पर क्या है, पानी कम है, तो पानी जो है इस तरीके से यहां मूव कर जाएगा। This is called osmosis. एक और टर्म में आप इसको बोल सकते हैं कि अगर लोअर लोअर अगर सॉल्यूशन की बात की जाए तो lower solute concentration to lower solute concentration to the higher solute concentration, higher solute concentration. मतलब अगर खाली पानी है तो वहां केवल आप बात करेंगे कि पानी है कितना, कहाँ ज्यादा है कहाँ कम है। लेकिन अगर एक सॉल्यूशन की बात की जाए जिसमें सॉल्वेंट है और सॉल्यूट है, तो जहां पर जिस सॉल्यूशन में सॉल्यूट की कंसंट्रेशन ज्यादा है मतलब वहां सॉल्वेंट कम होगा, मतलब वहां पानी कम होगा। तो जहां पर पानी आ, मतलब सॉल्यूट अगर कम है तो पानी ज्यादा होगा और यहाँ पर अगर सॉल्यूट ज्यादा है तो पानी कम होगा, तो यहाँ से यहाँ मूव करेगा। ये दोनों फैक्टर आपको याद रखने हैं कि अगर हम बात कर रहे हैं केवल पानी के बारे में तो higher concentration to the lower concentration, लेकिन अगर एक सॉल्यूशन की बात करें तो उसके अंदर सोल्यूट और सॉल्वेंट का भी देखना होता है कि सोल्यूट कितना है, सॉल्वेंट कितना है। वहां पर चीजें मूव करेंगी from lower solute concentration to the higher solute concentration. तो यदि आपने अपने आरबीसी को रखा है एक सॉल्यूशन के अंदर, तो जब उसके अंदर पानी जाएगा तब जाकर ये स्वेल होगा और तब स्वेल होगा तभी ये ब्रेक होगा। तो मतलब इसको ब्रेक करने के लिए हमें पानी को अंदर पहुंचाना पड़ेगा और जब पानी अंदर जाता है उसे बोलते हैं एंडोऑस्मोसिस, और यदि यहाँ से पानी बाहर निकले तो उसे बोलते हैं एक्सोऑस्मोसिस। तो एक आरबीसी को कैसे ब्रेक किया जा सकता है? ऑस्मोसिस करके, और ऑस्मोसिस भी कौन से वाला, एंडोऑस्मोसिस करके इस आरबीसी को हीमोलाइसिस किया जा सकता है, यानी ब्रेक किया जा सकता है। जैसे आप देख सकते हैं ये नॉर्मल आरबीसी है, तो यहाँ पर अगर आप उसको रख देते हैं एक हाइपोटोनिक सोल्यूशन में, आप समझना ध्यान से, अगर आप उसको हाइपोटोनिक सोल्यूशन में रखते हो तो वो बस्ट कर जाएगा, वो ब्रेक हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जब पानी अंदर जाता है। अब पानी कैसे अंदर जाता है मैं आपको बताती हूँ। मानो ये हमारे पास एक सोल्यूशन है और ये है हमारा आरबीसी। इस आरबीसी के अंदर, इस आरबीसी के अंदर जो है वो सोल्यूट कम है, सोल्यूट कम है, वेट, सोल्यूट है ज़्यादा और सोलवेंट है कम, सोलवेंट है कम। लेकिन इस सॉल्यूशन की अगर बात करें तो इस सॉल्यूशन में सोलवेंट है ज़्यादा, यानी पानी इस सॉल्यूशन में ज़्यादा है और इसमें जो सोल्यूट है वो कम है। सोल्यूट देखो कम है इसमें, किसके कंपैरिजन में हम बात कर रहे हैं, आरबीसी के कंपैरिजन में हम बात कर रहे हैं। तो ऐसा सॉल्यूशन जिसके अंदर सोल्यूट कम होता है, सोलवेंट ज़्यादा होता है, उसे बोलते हैं हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, उसे बोलते हैं हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। तो यदि हम अपने आरबीसी को एक हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में रखते हैं तो उसके अंदर एंडोस्मोसिस होगा और जिससे वो बस्ट कर जाएगा, मतलब वो ब्रेक हो जाएगा। तो क्योंकि यहाँ पर पानी ज़्यादा है, यहाँ कम है, तो ये पानी अंदर मूव करेगा, क्योंकि अभी हमने पढ़ा है वाटर या फिर solvent move from higher concentration to the lower concentration. यहाँ बाहर हायर है, अंदर लोअर है, तो ये पानी अंदर मूव कर जाएगा। अब जैसे ही पानी अंदर मूव करता है तो उसको बोलते हैं एंडोओस्मोसिस, इसे बोलते हैं एंडोओस्मोसिस, जिस वजह से ये जो आरबीसी है अगर वो छोटा सा था तो अब वो स्वेल हो जाएगा, अब वो स्वेल हो जाएगा, तो आरबीसी हो गया है स्वेल। और जब पूरा मैक्सिमम कंडीशन आ जाती है, ये पूरा स्वेल हो जाता है, तो एक टाइम के बाद ये फिर फट जाता है, ब्रेक हो जाता है, जिसे बोलते हैं हीमोलाइसिस, ठीक है। तो मतलब हमने एक बात जानी है कि अगर हमें आरबीसी को ब्रेक करना है तो हमें उसे आइसोटोनिक सॉल्यूशन में रखना होगा। और आइसोटोनिक सॉल्यूशन क्या होता है, जिसके अंदर सोल्यूट कम है और सॉल्वेंट ज़्यादा होता है। देखा गया है एक्सपेरिमेंट की हेल्प से कि अगर हम अपने आरबीसी को रखते हैं एक ऐसे सॉल्यूशन में जिसकी कंसंट्रेशन 0.9 है, हम बात कर रहे हैं in the regard of NaCl, क्योंकि हमारे क्वेश्चन में NaCl के रिगार्ड में ही पूछा है कि NaCl का कैसा सॉल्यूशन हमें रखना होगा। तो यदि हम इसको 0.9% NaCl में रखते हैं तो यहाँ कोई डिफरेंस नहीं आता है, ठीक है, यहाँ पर कोई डिफरेंस नहीं आता है, मतलब ये जो आरबीसी है बस नहीं करेगा। तो हमें करना क्या पड़ेगा, हमें 0.9 से कम का लेना पड़ेगा। अब देखो 0.9 का मतलब क्या है, परसेंटेज का मतलब होता है, हमने लिया कि 100 हमारे पास कंप्लीट हमारा पूरा सॉल्यूशन है और उस 100 में से 0.9 सोल्यूट है और बाकी का सारा पोर्शन जो है कितना बचा, ये बचा है 8.1। Is that so?
यस, तो ये होगा सोलवेंट, ठीक है, तो इतना सोलवेंट है। तो अगर हमें पानी को अंदर लेके जाना है तो मतलब यहाँ पर सोल्यूट और भी कम होना चाहिए। तो मतलब अगर यहाँ 0.9 का कंसंट्रेशन है NaCl का, तो यहाँ पर इस सॉल्यूशन में 0.9 से 1, 0.9 से कम कंसंट्रेशन होनी चाहिए, तब जाकर ही ये पानी अंदर मूव करेगा। आई होप ये बातें समझ आ गई होंगी। देखो यहाँ लिखा भी है NaCl is isotonic to the red blood cell at a concentration of 154 millimolar, this corresponding with NaCl 0.9%। मतलब अगर हम अपने आरबीसी को एक ऐसे सॉल्यूशन में रखते हैं जिसकी कंसंट्रेशन कितनी है, 0.9% है, तो वहां पर कुछ भी नहीं होगा, ना ही तो आरबीसी से पानी बाहर निकलेगा और ना ही इसके अंदर जाएगा। मतलब ये दोनों आइसोटोनिक की तरह बिहेव करेंगे। तो यहाँ पर the red blood cell has its normal volume in the isotonic NaCl। Erythrocyte remain intact in NaCl 0.9% resulting in an opaque suspension. मतलब अगर आप इसको 0.9 के 9% NaCl में रखते हैं तो इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, लेकिन हमें तो इफेक्ट करना है, हमें तो पानी अंदर लेके जाना है। और पानी अंदर कब जाता है, यदि बाहर का जो सोल्यूशन है वो आइसोटोनिक नहीं, हाइपरटोनिक नहीं, हाइपोटोनिक होना चाहिए, मतलब जिसके अंदर सोल्यूट कम सोलवेंट ज़्यादा। तो यहाँ पर कितना सोल्यूट है, 0.9, तो यहाँ पर 0.9 से कम कम ही होना चाहिए, तभी पानी अंदर जाएगा। तो आई होप ये बातें समझ आ गई हैं। अब चलो देखते हैं अपने ऑप्शन में। तो यहाँ पर ऑप्शन में दिया है फर्स्ट 2.0, तो आप देख सकते हैं ये 0.9 से कम नहीं बल्कि ज़्यादा है, तो ये एक हाइपरटोनिक की तरह बिहेव करेगा, तो ये एंडोस्मोसिस नहीं कर पाएगा। 1.5 अगेन एंडोस्मोसिस नहीं कर पाएगा, 1.0 ये भी नहीं कर पाएगा, 0.5 एग्जैक्टली ये कर देगा। और क्यों कर देगा, देखो फिर से समझा देती हूँ। ये है हमारा सॉल्यूशन, ये है आरबीसी। आरबीसी में 0.9 की अगर कंसंट्रेशन है, या फिर मानो 0.9 भी नहीं है, कोई भी कंसंट्रेशन है, लेकिन बाहर अगर हमने रख दिया है 0.5, तो यहाँ सोल्यूट कम है, यहाँ सोल्यूट ज़्यादा है, तो पानी जो है ऐसे मूव कर जाएगा अंदर, और एक टाइम के बाद ये स्वेल करेगा और स्वेल होने के बाद ये फट जाएगा। ठीक है, so fourth option will be the right answer for this question. I hope ये समझ आ गया होगा, नहीं भी आया है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं जो भी डाउट होगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ में। Till then bye bye, take care.